तो दोस्तो आज मैं जा रहा है साइकल को बनवाने के लिए और यहां पर आप देख सकते हैं मुझे इसको स्कूटी में लेकर जाना पड़ेगा और चले मैं आपको बताता हूं मैं इसे किस तरीके से ले जाने बाला हूं और रिस्क लेना पड़ेगा और इसको में इसको में इसको रख लिया है इसमें पैर रख ले और इसी तरीके से मुझे थोड़ी दूर तक लेकर जाना पड़ेगा चार किनोमेटर दूर है यहां थे साइकल की दुकान तो चलिए कैसे भी करके भी इसको लेगे चलते हैं और मिलते हैं साइकल की दुकान में इसलिए में उतर गया क्योंकि वहां काफी अंकमफर्टेवल तरीके से बैठे थे हम और मेरा फुड़ा पैर भी दर्द कनने लगा लेकिन दूस्तों क्या करें उसी तरीके से इसको ला आज रात तो ये कब नहीं हो पाएगा इसलिए ये साइकल को रखेंगे और कल सुबह तक या फिर दोपहर तक इस साइकल को बना कर हमें देंगे और खर्चा जो ये बता रहे हैं बता रहे कि हजार से पंद्रह सो तक इसका खर्चा जा सकता है और दोस्तों इस आकिल काफी पुरानी है काफी दिनों से रखी हुई थी हमारे घर में तो जाहिर सी बात है कि इसमें काफी खर्चा आएगा पीछे का केरियल ब्रेक सब खराब है इसका तो ये भाया बोल रहे हैं कि मैं कल तक आपको बता दूँगा और बना के दे दूँगा बिलकुल और अभी आप मे साइकल किस तरीके से दिखती है बनने के बाद तो चलिए गाइस हमें थोड़ा बजार में काम भी है तो साइकल रखके हम चलते हैं और कल सुबा आपसे मिलते हैं तो आप देखते हैं पहुंच चुके साइकल की दुगान पर उसका लग है जो साइकल दी थी वही बनकर त्य प्यार हो चुकी तो चलिए दोस्तों साइकल देते हैं हमारी और देखते ही कितना खरचा है अच्छा वाला लगाया है तो दोस्तों साइकल लेने आए तो मैं पता चला कि अभी काफी सारा काम बाकी है और यह बोल रहे थे कि आधे घंटे में आपको बना के दे देंगे बस लगाने है और पीछे का केरियल ठीक करना है तो दोस्तों मैं भी बेट गया और यहां पर मिस्त्री भाईया ने काफी बढ़िया थे यहां पर पूरा काम किया और आधे घंटे के अंदर ही साइकल बन जाएगी तब तक मैं बेट करता हूं और हमने सोचा था हम सेकंड एंट साइकल लेंगे लेकिन और धाई अजार की पड़ रहे थी इसलिए हमने इसी को बनवा लिया कम से कम ये एक साल तो चल जाएगी तो दोस्तों क्या हमने सही किया कमेंट करके जरूर बताए और यह साइकल आपको बनने के बाद कैसी लगी आप ये भी हमें कमेंट करके बताएं तो आज का वीडियो यहीं तक वीडियो कर अच्छा लगाओ तो व्लोग को लाइक जरूर करें साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें मैं मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाज जहिन